नमस्कार दोस्तों, Meet Serial के अपकमिंग एपिसोड आप लोगों के लिए काफ़ी दिलचस्प देखने को मिलेगा, जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से मीत हुड्डा अपने बच्चे को लेने के लिए जाती है मानुषी के पास में, क्योंकि मानुषी इस समय चाल खेलती नजर आने वाली है। आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि काफ़ी समय से मानुषी ने ये डील रख रखी थी कि तुम एक पेपर पर सिग्नेचर कर दो, उसके बाद में मैं बच्चा तुम्हें तुम तक लौटा दूंगी। लेकिन दोस्तों, जब मीत हुड्डा ने अपनी सच्चाई पूरे घर वालों के सामने बता दी है और बता दी है कि किस तरीका से उसका बच्चा मानुषी के पास में है और मानुषी ने शर्त रखी है और उसके लिए वो बच्चा कितना ज़रूरी है। दोस्तों, इस समय मीत हुड्डा जाएगी अपना बच्चा लेने के लिए, क्योंकि ये सोचकर जा रही है कि बच्चा मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, अभी मानुषी अपना असली चेहरा और घिनौना चेहरा दिखाती हुई नजर आने वाली है। हालांकि अभी तक मानुषी को ये पता नहीं है कि इधर मीत हुड्डा जो है वो अपना पूरा प्लान बना कर आई है, क्योंकि दोस्तों मीत हुड्डा अपना बच्चा लेने के लिए इसलिए एक्साइटेड है क्योंकि वाकई में उसके बच्चे को प्यार भी नहीं मिला ऐसा, और मानुषी ने बहुत ही गद्दारी के साथ में बहुत गद्दारी की थी मीत हुड्डा के साथ में। लेकिन दोस्तों, अब उसकी गद्दारी समाप्त हो जाएगी और जैसे ही मीत हुड्डा वहाँ पहुँचेगी तो वो अपनी कुछ और कंडीशन बोलती हुई नजर आएगी, क्योंकि अभी तक मानुषी को लग रहा था कि ये आ, मंजरी है और मंजरी को जैसे मैं चाहूँगी मैं अपनी उंगली पर नचा सकती हूँ। लेकिन दोस्तों, कहानी में जैसा कि आप लोगों को बता ही चुका हूँ कि अब मीत हुड्डा पीछे हटने वालों में से नहीं है। इधर बात की जाए तो आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से दीप के एक्सीडेंट होने के बाद में लगातार वहां पे मीत अलावत खड़े हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जहां पर आप लोग देख ही रहे हैं कि अपनी आखिरी सांसों को गिन रहे हैं दीप, और दीप के साथ में पूरी तरीका से हर तरीका से सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं मीत अलावत। मीत अलावत ये बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि मैं तुझे कुछ नहीं होने दूंगा दीप, तू मेरा भाई है, तू मेरा दोस्त है। साथ ही दोस्तों, अनुरोध करना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट करके आप लोग मेरे को ज़रूर बताइएगा। Thank you.